सूक्ष्म जीवों का वर्गीकरण। बच्चों, जीव जंतुओं में बहुत सारी विविधता पाई जाती है। सूक्ष्म जीवों का भी जीव जंतुओं में समावेश होता है, परंतु ये सूक्ष्म जीव होते क्या हैं? जिस प्रकार हम आम का पेड़ या बिल्ली या कुत्ते को देख पाते हैं, क्या वैसे ही हम इन्हें देख पाते हैं? सूक्ष्म जीव भी जीव जंतु ही होते हैं, परंतु वे बहुत छोटे होते हैं। हम सामान्य आंखों से इन्हें नहीं देख सकते हैं। इन्हें देखने के लिए हमें सूक्ष्म यंत्र की आवश्यकता होती है। ये सारे सूक्ष्म जीव एक कोशिकीय होते हैं। सूक्ष्म जीव या तो आदि केंद्रक होते हैं या फिर दृश्य केंद्रक होते हैं। बच्चों, क्या अब आप हमने पढ़े हुए पांच जगतों में से उस जगत का नाम बता सकते हो जिनमें इन सूक्ष्म जीवों का समावेश किया गया होगा? सूक्ष्म जीवों का समावेश मोनेरा और प्रोटिस्टा इन दो जगतों में होता है। चलिए सूक्ष्म जीवों के नामों को और गुटों के बारे में जानते हैं। जगत प्रोटिस्टा, जीव जंतु, आदि केंद्रक, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय, दृश्य केंद्रक, जगत मोनेरा, सूक्ष्म जीव, एक कोशिकीय बैक्टीरिया, बहुकोशिकीय प्रोटोजोआ, कवक काई। बैक्टीरिया के बारे में अध्ययन करने से पहले क्यों ना हम ये प्रयोग करें। हम छाछ या फिर दही की एक स्लाइड बनाते हैं और उनमें बैक्टीरिया किस प्रकार निर्माण होते हैं ये देखते हैं। छाछ में जो बैक्टीरिया होता है उसका नाम लैक्टोबैसिलस होता है। बेसिलस शब्द इस बात की ओर निर्देश करता है कि ये बैक्टीरिया छड़ के आकार वाले होते हैं। कोकस बैक्टीरिया आकार में गोल होते हैं, स्पिरिलम बैक्टीरिया टेढ़े मेढ़े होते हैं और विब्रियो बैक्टीरिया स्वल्प विराम के आकार के होते हैं। भले ही हम बैक्टीरिया को अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते हैं, फिर भी वे हमारे जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कुछ उपयोगी बैक्टीरिया। एक, ये बैक्टीरिया हमारी आंतड़ियों में होते हैं और पाचन क्रिया में हमारी मदद करते हैं। ये बैक्टीरिया दही जमाने में, इडली या फिर जलेबी जैसे खाद्य पदार्थ बनाने में हमारी मदद करते हैं। कुछ बैक्टीरिया मीथेन का निर्माण करते हैं जिसका उपयोग बायोगैस में होता है। कुछ हानिकारक बैक्टीरिया। बच्चों, आपने न्यूमोनिया, कॉलरा, टाइफॉइड जैसे बीमारियों का नाम तो सुना होगा।
क्या आपको पता है कि ये बीमारियां कुछ हानिकारक बैक्टीरिया के कारण होती हैं? बैक्टीरिया चारों ओर फैले होते हैं, वे हवा में हैं, पानी में और मिट्टी में होते हैं। वहां से वे हमारे शरीर में जाते हैं। बैक्टीरिया का नाम, उनसे होने वाली बीमारियां। एक, Streptococcus pneumonia pneumonia, Clostridium tetani tetanus, Staphylococcus aureus मुहासे, फोड़े और फुंसी, Treponema pallidum syphilis, Legionella pneumonia pneumonia, Clostridium botulinus botulism, Salmonella typhi typhoid, Vibrio cholerae cholera. बच्चों, इसीलिए हमेशा खाना खाने से पहले हाथों को धोना जरूरी होता है। हमें फल, सब्जियां ये सब भी धोकर ही खाने चाहिए। इसी के साथ साफ पानी पीना चाहिए, वरना बैक्टीरिया हमारे शरीर में संक्रमित होकर हमें बीमार कर सकता है। जगत प्रोटिस्टा। इस जगत के अधिकतर सदस्य पानी में पाए जाते हैं। इसी कारण सिर्फ तालाब के पानी के सिर्फ एक बूंद में अनेकों प्रकार के प्रोटिस्टा जैसे अमीबा, परमेसियम, युग्लेना और डायटोम्स आदि पाए जाते हैं। चलिए अब हम इस जगत के सदस्यों के महत्व को समझते हैं। प्रोटिस्टा का महत्व। अनेक प्रोटिस्टा को छोटे प्राणी अन्न के रूप में खाते हैं। डाइटेम का इस्तेमाल धातुओं के पॉलिश बनाने में, टूथपेस्ट अर्थात मंजन में, संवाहक की सामग्री के रूप में होता है। प्रोटिस्टा के कारण हमें संक्रमित बीमारियां भी हो सकती है, जैसे एंटअमीबा हिस्टोलिटिका से पेचिस या अम्बियोसिस जैसी बीमारियां हो सकती है। प्लाज्मोडियम विवैक्स मादा अनोफेलस मच्छर में मौजूद होता है, जिससे मलेरिया होता है। प्रोटिस्टा जैसे डिनोफ्लैगेलाटस अन्य पौधों और प्राणियों के लिए पानी को दूषित करता है। तीन, कवक अर्थात फंगस। क्या आपने कभी ब्रेड, अचार या जूस पर कवक देखा है? बरसात के मौसम में क्या आपने कभी छाते जैसा पौधा उगते देखा है? ये मशरूम होते हैं। क्या आपने बेकरी में ब्रेड किस प्रकार बनाया जाता है इसे देखा है? ये सारे जीव कवक हैं। कवक उपयोगी भी होते हैं और हानिकारक भी। चलिए इसके बारे में थोड़ा अधिक जानते हैं। कवक का महत्व। ब्रेड, जैम और अचार पर उगने वाले कवक हानिकारक होते हैं। हमें इस प्रकार का अन्न नहीं खाना चाहिए। मशरूम हानिकारक भी होते हैं और लाभदायक भी होते हैं। कुछ मशरूम जैसे बटन मशरूम, ऑयस्टर मशरूम अन्न के रूप में उपयोग में लाए जाते हैं। इनमें प्रोटीन की अधिक मात्रा पाई जाती है, साथ ही चर्बी और शर्करा की मात्रा कम होती है। अन्य मशरूम विषैले होते हैं। कवक का इस्तेमाल ब्रेड बनाने में यीस्ट के रूप में होता है। पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक में पेनिसिलियम नामक कवक का उपयोग होता है।
शैवाल। तालाब के पानी में जो एक कोशिकीय काई पाई जाती है वो क्लोरेला और क्लामाइडोमोनास होती है। वायरस अर्थात विषाणु। बच्चों, आपने पोलियो, स्वाइन फ्लू, एड्स और इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारियों के नाम सुने होंगे। क्या आपको पता है कि ये क्यों होती है? ये बीमारियां विषाणुओं के कारण होती है। विषाणु होते क्या हैं? क्या हम उन्हें आसानी से देख सकते हैं? चलिए इनके बारे में थोड़ी और जानकारी प्राप्त करते हैं। विषाणु आकार में छोटे होते हैं, इसलिए उन्हें देखने के लिए हमें इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी यंत्र की आवश्यकता होती है। स्वभावतः वे निष्क्रिय होते हैं। वे जीवित कोशिकाओं के अंदर सक्रिय हो जाते हैं। कुछ विषाणुओं के कारण जीव जंतुओं में भी भयंकर संक्रमित बीमारियां हो सकती है, जैसे मानवों में होने वाली स्वाइन फ्लू, एड्स, पोलियो और इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारियां इन्हीं विषाणुओं के कारण होती हैं। विषाणुओं के कारण पेड़ पौधों में भी बीमारी का असर हो सकता है, जैसे गन्ने के घास जैसे पत्तों पर, बैंगन की छोटी पत्तियों पर या केले के गुच्छेदार पत्तियों पर इनका असर होता है। पुणे शहर में एक संस्था है जिसका नाम है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ विरोलॉजी। यहाँ पर विषाणुओं का सविस्तर अध्ययन किया जाता है। इस प्रकार बच्चों, हमने विविध प्रकार के सूक्ष्म जीवों के बारे में अध्ययन किया। हमने उनके नाम, उनका उपयोग और उनके हानिकारक परिणामों के बारे में भी जाना। क्यों न अब हम इनकी इन्हीं विशेषताओं के आधार पर सूची बनाएं, जिससे आपको इनका अध्ययन करने में और भी आसानी होगी। आप स्वयं भी इस प्रकार के तुलनात्मक चार्ट्स बना सकते हैं। अंत में एक बार फिर हम विषाणुओं की विशेषताओं के बारे में चर्चा करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि विषाणु जीवित और निर्जीव की सीमा रेखा पर होते हैं। विषाणुओं की विशेषताएं, जीवों से साधर्म्य दिखाने वाली विशेषताएं, निर्जीवों से साधर्म्य दिखाने वाली विशेषताएं। इनमें डीएनए, आरएनए अणु होते हैं। इनमें कोशिका नहीं होती है। जब कोशिकाओं का संक्रमण होता है तब परजीवी पोषकता दिखाते हैं। इनमें कोशिका से बाहर निर्जीव कण। जीवित कोशिकाओं के अंदर बढ़ते हैं। चयापचय क्रिया का अभाव। इसके बाद जब भी आप किसी नई जगह पर जाएं या आपको कोई नया जीव दिखे तो उसका नमूना या फोटो अवश्य लें। आप इस विषय के बारे में विशेषज्ञों के मार्गदर्शन में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
विद्यार्थी मित्रों, इस वीडियो में आपने अनेक प्रकार के सूक्ष्म जीवों के नाम सुने होंगे और उनके उपयोजन के बारे में जाना। इस प्रकार आप भी सूक्ष्म जीवों के अन्य उदाहरण खोज सकते हैं और हमारे रोजमर्रा के जीवन में उनके उपयोग के बारे में भी जान सकते हैं। इससे न सिर्फ आपको समझने में आसानी होगी, बल्कि इन सूक्ष्म जीवों के नाम भी आपको याद हो जाएंगे। इसी के साथ कुछ और कृतियां भी करके देखें, जैसे ब्रेड पर कवक उगाना, पाठशाला में तालाब के पानी की या फिर छाछ की स्लाइड तैयार करना आदि। हमें विश्वास है कि ये कृतियां काफ़ी दिलचस्प तो होंगी ही, साथ-साथ ये ज्ञानवर्धक भी होंगी।